Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class twelfth exercise eight A, जिसमें आज हम लोग शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर नौ से। उससे पहले अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो PTB class twelve डालकर उसे ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आपने मेरा व्लॉग चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऊपर आई बटन पर उसका लिंक आ रहा है, वहाँ से जाकर आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि आप प्लेलिस्ट पर पहुँचना चाहते हैं तो उसका लिंक भी ऊपर आई बटन पर आ रहा है। तो चलिए फटाफट से शुरू कर देते हैं क्वेश्चन नंबर नौ से। क्या कह रहा है, सरल रेखा y बराबर एम एक्स एक्स अक्ष तथा कोटि x बराबर तीन के अंतर्गत क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए, पहले तो हम बनाएंगे इसका ग्राफ। ये बना लिया हमने अपना वाई अक्ष, ये बना लिया हमने अपना एक्स अक्ष। इसके बाद सबसे पहले इस रेखा को हम यहाँ पर बनाएंगे। तो ये क्या है, y बराबर एम एक्स। तो इस रूप की जितनी भी रेखाएं होती हैं वो मूल बन, मूल बिंदु से होकर जाती है। हमने आपको बताया था क्योंकि यहाँ पर अचर पद गायब है। जब अचर पद किसी भी रेखा में गायब होता है तो वो मूल बिंदु से होकर जाती हैं। और अगर x पॉजिटिव है तो प्रथम और तृतीय चतुर्थांश से जाएगा। अगर x निगेटिव होता तो सेकंड और थर्ड चतुर्थ से ये होकर जाता। तो सेकंड और थर्ड से होकर जाएगा ये रेखा। तो रेखा कुछ इस प्रकार से बनेगी ये, ठीक है। अब एक्स अक्ष तो हमारे पास ये है ही, x बराबर तीन, तो x बराबर तीन, तीन पॉइंट चलेंगे, एक दो तीन, तीन पॉइंट ये चल गए। तो यहाँ से एक रेखा बनेगी हमारी, ये। अब कह रहा है इससे घिरा क्षेत्रफल बताइए। तो हमारा जो क्षेत्र है वो है कहाँ पर, इस क्षेत्र को बताना, हाईलाइट कर देते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पर तीन कॉमा जीरो है ये, और ये है जीरो कॉमा जीरो। हमारे पास वक्र है y बराबर एम एक्स, और इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए तो हम यहाँ पर स्ट्रिप डाल सकते हैं एक्स अक्ष पर। अगर हम एक्स पे स्ट्रिप डाल सकते हैं तो हम एक्स के सापेक्ष ही समाकलन करेंगे। तो लिखेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल जो क्या आएगा, समाकलन जीरो से थ्री, और कहाँ से स्ट्रिप डाल रहे हैं, अपने वक्र से। वक्र है y बराबर एम एक्स, तो y, और क्योंकि x अक्ष पर हम स्ट्रिप डाल रहे हैं तो dx। Y का मान कितना है जीरो टू थ्री, y का मान है m x into d x, m constant zero to three x d x, m इसका समाकलन कर देंगे, x का क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे दो, zero to zero to three, m बटे दो ये बाहर आ गया, अपर माइनस लोअर, तीन का स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर, एम बटे दो गुणे तीन का वर्ग नौ होता है, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा नौ एम बटे दो मात्रक स्क्वायर। क्लियर है? तो इस तरीके से इसे हम लोग लगा सकते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। परवलय है एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई, एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई, एक्स अक्ष और कोटि है एक्स बराबर सी। तो इसका पहले हम लोग चित्र बनाएंगे। चित्र बना लेते हैं भैया। ये हमारा वाई अक्ष हो गया, ये हमारा एक्स अक्ष हो गया, X, X dash, Y, Y dash. अब हम परवलय बनाते हैं। तो हमारा जो परवलय बनेगा वो कुछ इस प्रकार से बनेगा।
ठीक है, ये हमारा परवलय बन गया, एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई और एक्स बराबर सी। तो कुछ दूरी ले लेते हैं, मान लिया ये दूरी ले ली हमने, जो ये हमारी सी हो गई। तो हमें ये दिख गई है सी, जिसका निर्देशांक क्या बनेगा हमारा, C comma zero zero comma zero. और कह रहा है एक्स अक्ष, एक्स बराबर सी और परवलय, इससे घिरा क्षेत्र। तो इससे घिरा जो क्षेत्र है हमारा वो ये है। क्या आप समझ पाए? इस क्षेत्र का क्षेत्रफल चाहिए हमको, जो कहाँ से चलेगा, जीरो से, और कहाँ तक जाएगा, सी तक जाएगा। तो हम ड्रॉप कहाँ, स्ट्रिप कहाँ से डाल सकते हैं, अपने परवलय से डाल डाल सकते हैं, एक्स अक्ष पर डाल सकते हैं। तो लिखेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो छायांकित भाग का क्या निकल कर आएगा भैया, समाकलन कहाँ से कहाँ तक, जीरो से उठाएंगे और सी तक जाएंगे, और किसका समाकलन करेंगे, एक्स पर ड्रॉप डाला ना, वाई का मान चाहिए। किसका मान चाहिए, एक्स पर ड्रॉप डाला है, स्ट्रिप डाली है एक्स पर, तो क्या चाहिए हमें, वाई का मान। तो वाई, और क्योंकि ड्रॉप और स्ट्रिप हमारी कहाँ पर पड़ी हुई हैं, वो एक्स अक्ष पर पड़ी हैं, तो डी एक्स आ जाएगा। क्लियर है? वाई का मान उठा के रख देंगे तो क्या बन जाएगा, जीरो से C x square upon four a into d x, ये है ना x square upon four a. ये देखिए वाई का मान निकाल लीजिए यहाँ से, x square upon four a.
तो जीरो से सी एक बटे चार है एक्स स्क्वायर डी एक्स, एक बटे चार है एक्स क्यूब बटे तीन, एक्स क्यूब बटे तीन, जीरो से सी एक बटे तीन बाहर आ जाएगा तो चार तिया बारह a upper minus lower c cube minus zero का क्यूब, तो सी क्यूब बटे बारह ए, सी क्यूब बटे बारह ए मात्रक स्क्वायर। क्लियर है? तो इस तरीके से इसको हम लोग लगा सकते हैं। चल देते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर, प्रश्न नंबर ग्यारह। परवलय वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो एक्स अक्ष और कोटि एक्स बराबर टू ए तथा नाभिलंब से घिरा हुआ है। नाभिलंब, तो इतनी वैल्यू दे रखी है, चलिए बनाते हैं। तो हम लोग चलते हैं भैया अपने अक्ष पहले बनाते हैं, चित्र बनाएंगे। आ, ये रहा वाई अक्ष, ये हमारे एक्स अक्ष और वाई अक्ष आ गए, जो x x dash y y dash. अब देखिए अपना परवलय बनाते हैं, वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स, ठीक है। तो धन एक्स अक्ष की ओर इसका मुँह रहेगा, तो परवलय कुछ हमारा इस प्रकार से रहेगा।
तो ये हमारा परवलय हो गया। और एक्स अक्ष कह रहा है तो एक्स अक्ष हमारे पास है एक्स बराबर टू ए और नाभिलंब, तो नाभिलंब तो हमारा यहाँ पर होगा ए कॉमा जीरो, ये नाभिलंब हो गया ए कॉमा जीरो, क्योंकि इस परवलय की जो नाभि होती है ना, इस परवलय की जो नाभि होती है वो क्या होगी, देखिए वो होती है ए कॉमा जीरो, ये बात याद रखिए, ठीक है, फर्स्ट ईयर में बताया गया है। और फिर अगला है एक्स बराबर टू ए, तो एक्स बराबर टू ए, तो यहाँ से यहाँ तक ए है और ये मान लीजिए टू ए है, ये बन जाएगा हमारा टू ए। और एक्स अक्ष हमारे पास है, तो ये है ए कॉमा जीरो, ये है टू ए कॉमा जीरो, और ये हमारा एक्स अक्ष और ये हमारा परवलय है। अब या तो ऊपर वाला हिस्सा ले लीजिए या तो नीचे वाला हिस्सा ले लीजिए, तो कोई एक हिस्सा ले लीजिए, क्योंकि एक्स अक्ष कह रहा है। अगर एक्स अक्ष नहीं होता तो पूरा हिस्सा लेना पड़ता, दुगना कर देते, तो हमारा ये भाग आ जाएगा। ठीक है, ये हिस्सा इसका आ जाएगा। चलिए अब इस भाग का क्षेत्रफल हमको चाहिए। इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे हम लोग, देखिए स्ट्रिप डालिए पहले। स्ट्रिप हम कहाँ डाल सकते हैं, एक्स अक्ष पर डाल सकते हैं, कहाँ से, परवलय से। ये स्ट्रिप हमारी है, तो हम लिखेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो छायांकित भाग का कैसे क्षेत्रफल निकलेगा, छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकलेगा समाकलन ए से टू ए एक्स पर स्ट्रिप डाल सकते डाल रहे हैं तो डी एक्स और किसका मान, वाई का मान, वाई डी एक्स, और वाई की वैल्यू है कितनी, under root two x, a to two a, y का मान है root two a x into d x, under root four है, फोर टू नहीं है। तो यहाँ पर देखिए क्या बनेगा, अब यहाँ पर आ जाएगा two root a, a to two a, x की पावर एक बटे दो into d x, two root a x की पावर एक बटे दो का समाकलन होता है एक्स की पावर तीन बटे दो बटे तीन बटे दो, a to two a, two root a तीन बटे दो यहाँ आ जाएगा बाहर दो बटे तीन, टू ए की पावर तीन बटे दो माइनस ए की पावर तीन बटे दो, दो दूनी चार रूट ए बटे तीन। अब देखिए यहाँ पर जो ए बटे दो और टू ए की पावर तीन बटे दो और ए की पावर तीन बटे दो है वो ध्यान से देखिएगा, ये बन जाएगा रूट टू ए की पावर तीन, रूट कहाँ से आ गया, बटे में दो इसलिए, माइनस रूट ए की पावर तीन, तो चार रूट ए बटे तीन ब्रैकेट में रूट दो का घन होता है दो रूट दो रूट दो और ए रूट ए का घन होता है ए रूट ए, तो यहाँ ए लगा देंगे और ये जो टू है ये बन जाएगा टू ए माइनस इसका बन जाएगा ए रूट ए। ठीक है, तो ये बन गया हमारा वैल्यू। तो इस तरीके से हम लोग इतना हल कर लेंगे और आगे भी थोड़ा सा हल कर सकते हैं अगर रूट ए कॉमन ले लें, जैसे यहाँ पर रूट ए है, यहाँ पर भी रूट ए है, तो हम रूट ए कॉमन ले सकते हैं। तो क्या बन जाएगा, चार रूट ए बटे तीन गुणे रूट ए ब्रैकेट में टू ए रूट दो minus A, root A root A बन जाएगा, तो चार ए बटे तीन ब्रैकेट में टू ए रूट दो माइनस ए, ठीक है। और यहाँ से ए भी कॉमन ले सकते हो आप, तो चार ए स्क्वायर बटे तीन टू रूट टू माइनस एक मात्रक स्क्वायर। अब एक बात सुनिएगा ज़रूरी कि यहाँ पर जो हमारा उत्तर आ रहा है वो आ रहा है चार ए स्क्वायर बटे तीन दो रूट दो माइनस एक, तो किसी किसी किताब में यहाँ पर आठ आ रहा है। क्यों आठ आ रहा है वो भी हम बता देते हैं। उन्होंने ये पूरा भाग पूछा है, पूरा ऊपर वाला भी नीचे वाला भी, तो दो से गुणा कर दोगे तो वहाँ पर आठ आ जाएगा। लेकिन किताब में किसी किसी किताब में गलत दिया गया है, चार ही आएगा क्योंकि ऊपर वाला भाग पूछ रहा है। अगर एक्स अक्ष का नाम ना लेता, अगर एक्स अक्ष ना कहता तो हम पूरा निकाल लेते हैं। क्लियर है ना? तो ये डाउट बच्चों के मन में रहता है और वो अभी कमेंट करेंगे कि सर जी आंसर नहीं आ रहा, आंसर गलत है। तो ये बात आप समझ लीजिए, अगर एक्स अक्ष नहीं होता तो पूरा आठ आ जाता जो आपकी किताब में दे रखा है, और अगर एक्स अक्ष दे दिया तो या तो ऊपर बता दीजिए या तो नीचे बता दीजिए, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। चल देते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर। क्या कह रहा है, वृत्त x square y square x square plus y square बराबर फोर ए का स्क्वायर और रेखा एक्स बराबर ए के द्वारा दो भागों में विभाजित किया जाता है। दोनों भागों के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो देखिए पहले चित्र बनाते हैं क्योंकि चित्र के बगैर यहाँ पर हम लोग कुछ सीख नहीं पाएंगे। तो चित्र बनाते हैं यहाँ पर बीचों बीच में थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे। ये ये चित्र बना दिया। अच्छा है ये हमारे पास, और ये बना दिया है गोला। थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं इसको, ठीक है, इस थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। और ये तो हमारे एक्स अक्ष हैं और वाई अक्ष हैं, तो ये एक्स हो गया, एक्स डैश हो गया, वाई हो गया, वाई डैश हो गया।
ठीक है। और अब वो कह रहा है कि x बराबर a, तो देखिए एक रेखा होगी x बराबर a इस तरीके से जाएगी, ये वृत्त को दो भागों में बांट रहा है, ये रेखा वृत्त को दो हिस्सों में बांट रही है। अगर ये दो हिस्सों में बांटेगी तो ये रेखा है x बराबर a, यानी इसका निर्देशांक हो जाएगा a कॉमा जीरो, और जो वृत्त है वो हमारे पास x square plus y square बराबर फोर ए स्क्वायर को लिख सकते हैं टू ए का स्क्वायर, जहाँ केंद्र तो जीरो कॉमा जीरो होगा, केंद्र क्या होगा जीरो कॉमा जीरो, और त्रिज्या क्या होगी, त्रिज्या होगी टू ए। ये त्रिज्या होती है वृत्त की। फर्स्ट ईयर में आपने वृत्त का चैप्टर पढ़ा होगा, उसमें आपको बताया गया था। तो त्रिज्या क्या होगी टू ए, यानी कि टू ए कॉमा जीरो, और ये होगा माइनस का टू ए कॉमा जीरो। और हमसे कह रहा है कि यहाँ पर दो भाग आपको दिख रहे होंगे, तो हम आपको दिखाते हैं, ये भाग एक, ठीक है, एक तो ये भाग है, देखिए थोड़ा ध्यान से देखिएगा, और एक दूसरा भाग बनाते हैं इसका, ठीक है, ये ले लेते हैं, थोड़ा कलर चेंज करके ले लेते हैं।
ठीक है, तो ये दो भाग मैंने बना दिए। इन दोनों भागों के क्षेत्रफलों का अनुपात चाहिए मुझे। ठीक है, तो अनुपात निकालने के लिए हमें नाम लिखना पड़ेगा। नाम लिखते हैं ए बी सी और यहाँ डाल देते हैं डी। तो पहले हम लोग इस भाग का क्षेत्रफल निकालना है। इस भाग का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? क्षेत्र ए बी पी ए का क्षेत्रफल और गुणे दो कर देंगे। ठीक है, तो लिखेंगे क्षेत्र ए बी सी ए का क्षेत्रफल, जिसको हम क्या कहेंगे, दो गुणे क्षेत्र ए बी पी ए का क्षेत्रफल। तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें समाकलन करना पड़ेगा, लिमिट उठानी पड़ेगी। ए बी पी ए का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें लिमिट देखनी पड़ेगी। लिमिट तो है माइनस टू ए से लेकर ए तक, तो माइनस टू ए से ए। और अगर हम स्ट्रिप डालने की बात करें तो हम एक्स अक्ष पर स्ट्रिप डाल सकते हैं, एक्स अक्ष पर स्ट्रिप डाल सकते हैं। तो एक्स अक्ष पर अगर स्ट्रिप डालेंगे तो क्या बन जाएगा, डी एक्स बन जाएगा। और वैल्यू काहे की चाहिए, वैल्यू चाहिए हमको वाई की, क्योंकि एक्स पर स्ट्रिप डालेंगे तो डी एक्स है और वाई हमारा फलन है। अब यहाँ पर हम वाई का मान निकालते हैं। तो y का मान देखिए क्या बनेगा, y का मान बनेगा y स्क्वायर बराबर टू ए का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। तो y बराबर हो जाएगा अंडर रूट टू ए का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर। क्लियर है? इसको रख देंगे, ये जो y का मान है उसको उठा के यहाँ पर रख देंगे, दो minus two A to A under root two A का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर इंटू डी एक्स। और यहाँ पर लगाएंगे फार्मूला, तो टू तो आगे ब्रैकेट में X upon two under root जो है वो टू ए का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर बटे दो। ए स्क्वायर का मान कितना है, four A square, A square बटे दो और sine inverse x upon A, A का मान है टू ए, ए का मान क्या है यहाँ पर टू ए, ब्रैकेट बंद कर देंगे और लिमिट लगा देंगे minus two A to A. अब देखिए ये टू बाहर लेकर आप इसको काट सकते हैं, तो टू अपॉन टू, या रहने दीजिए, ऐसे रहने दीजिए, ऐसे रहने दीजिए, लिमिट से संतुष्ट कर दीजिए। तो पहले रखेंगे अपर, अपर रख रहे हैं तो जब ए रखेंगे तो ए बटे दो, और यहाँ पर रखेंगे तो क्या बन जाएगा four A square minus A square upper. यहाँ पर x की जगह पर a रखेंगे तो क्या बन जाएगा, प्लस इससे कटेगा तो two A square sine inverse A रखेंगे तो ए से ए कट जाएगा वन अपॉन टू। तो साइन में एक बटे दो कितने का मान होता है, पाई बाई सिक्स का, ठीक है। तो ये तो हो गया अपर, माइनस लोअर रखेंगे तो जब यहाँ पर रखेंगे तो, तो ये हो जाएगा जीरो, जैसे हम माइनस टू ए का स्क्वायर रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, प्लस ये लिखा हुआ है टू ए स्क्वायर और यहाँ रखेंगे माइनस टू ए तो टू ए से टू ए कटेगा माइनस वन बचेगा, और साइन जो है वो जो इन्वर्स में अगर माइनस आता है तो इन्वर्स बाहर आ जाएगा, तो ब्रैकेट लगाएंगे क्योंकि माइनस बच रहा है, क्योंकि यहाँ पर माइनस टू ए रखेंगे तो माइनस बाहर आएगा ना, तो साइन इनवर्स वन बन जाएगा, क्योंकि माइनस वन था, माइनस बाहर आ गया, वन बन गया, तो साइन इनवर्स वन का मान होगा pi by two, pi by two, ये ब्रैकेट बंद, ये बड़ा ब्रैकेट बंद, ठीक है। थोड़ी कैलकुलेशन हाई है यहाँ पर, टू बाहर रहेगा, ए बटे दो ए स्क्वायर बाहर आ जाएगा तो बन जाएगा ए और ए और ए मिलकर रूट ए बन जाएगा रूट तीन, दो तिया छः प्लस का ए स्क्वायर पाई बटे तीन, टू से ये टू कटेगा और माइनस माइनस प्लस बन जाएगा A square pi, A square ये वाला माइनस ये अंदर गया माइनस ये तो minus minus plus A square pi हमारे पास आ गया, ये हो जाएगा ब्रैकेट बंद। आगे बढ़ते हैं, ए स्क्वायर एक ये दो ए स्क्वायर कॉमन लिया, बटे से दो कॉमन ले लिया, तो बटे से दो कॉमन ले लिया और ए स्क्वायर कॉमन ले लिया तो यहाँ पर बचा रूट तीन, यहाँ पर ए स्क्वायर कॉमन ले लिया तो क्या बचा, बटे में टू है नहीं तो टू पर पहुँच जाएगा two pi by three plus two pi, two से टू काट दीजिए, ए स्क्वायर इसकी इधर गुणा इसमें जोड़ दीजिए तो तीन दूनी छः दो आठ, root three plus eight pi by three, और यहाँ पर तीन लगा दीजिए क्योंकि तीन की इधर जोड़कर इधर और इसमें भी तो ऐसे गुणा करके लाएंगे, तो ये बन जाएगा हमारा eight pi plus three root three, ठीक है, ए स्क्वायर। ये तो आ गया मात्रक स्क्वायर पहले भाग का क्षेत्रफल। अब दूसरे भाग को देखेंगे, दूसरा भाग ए से टू ए तक स्टार्ट चलेगा और वहाँ पर स्ट्रिप पड़ेगी एक्सेस पर, सेम ऐसे रहेगा बस हमारा कन्वर्ट हो जाएगा। और जिसका क्षेत्रफल हम क्या निकालेंगे, A D C A, A D C A का क्षेत्रफल, तो लिखेंगे क्षेत्र, थोड़ा चित्र बार बार देखेंगे, क्षेत्र ए डी सी ए का क्षेत्रफल बराबर दो गुणे क्षेत्र ए डी पी ए का क्षेत्रफल, ए डी पी ए का क्षेत्रफल, दो गुणे क्षेत्र ए डी पी ए का क्षेत्रफल। अब देखिए दो गुणे समाकलन, लिमिट क्या रहेगी, इस बार लिमिट रहेगी ए टू टू ए और वाई डी एक्स, क्योंकि एक्स के एक्स अक्ष पर हम स्ट्रिप डाल रहे हैं और वृत्त से डाल रहे हैं तो वाई, वाई का मान ये लिखा हुआ है, लिमिट है A to two A, clear है सब कुछ। तो वाई का मान पुट करने जा रहे हैं दो A to two A under root Y का मान क्या था, two A square minus X square into D X. ये वृत्त का समीकरण से हम लोग वाई का मान निकाल के लाए हैं। अब इसका समाकलन करना है, सेम वैसे ही करेंगे, थोड़ा सा आगे से लगा लेते हैं, ठीक है, इसके नीचे, क्योंकि आ नहीं पाता है, घिच पिच अच्छा नहीं रहता। दो ऐसे रख दिया, ब्रैकेट लगा दिया, फॉर्मूला लगाएंगे A square, A square minus X square का क्या फार्मूला होता है, X by two under root two A square minus X का स्क्वायर, यानी जो है वो ऐसे याद करवाया मैंने, प्लस ए स्क्वायर यानी फोर ए स्क्वायर बटे दो साइन इनवर्स एक्स बटे ए, ए का मान कितना है टू ए, और लिमिट रहेगी A to two A. Two से ये काट दीजिए। अब देखिए टू ऐसे ही, ये ए स्क्वायर पाई लिखा हुआ है, माइनस ये लिखा हुआ है ए बटे दो, फोर ए स्क्वायर में से ए स्क्वायर चला जाएगा, three A square, A square का ए बचेगा वो यहाँ लगा देंगे, और तीन का रूट तीन बन गया, ये माइनस यहाँ भी जाएगा तो माइनस, और ये बन गया ए स्क्वायर पाई बटे तीन। अब देखिए ऊपर से ए स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, पाई माइनस ए स्क्वायर तो कॉमन ही ले लिया था, पाई माइनस रूट तीन माइनस पाई बटे तीन। हर जगह से ए स्क्वायर कॉमन ले लिया, यहाँ से ए स्क्वायर कॉमन ले रूट तीन बटे दो माइनस ए स्क्वायर कॉमन ले लिया पाई बटे तीन, तो टू ए स्क्वायर दो तीन का लासा छः ले लीजिए, सिक्स पाई माइनस तीन रूट तीन माइनस टू पाई, दो से कटेगा छः तीन बार, ए स्क्वायर ब्रैकेट में four pi minus three root three upon three मात्रक स्क्वायर। तो ये दूसरे भाग का क्षेत्रफल आ गया काफ़ी मशक्क़त के बाद। क्लियर है। अब चलते हैं इनका क्षेत्रफल निकालना। ठीक है, दोनों भागों के क्षेत्रफलों का अनुपात बताइए। तो जो पहला भाग है, फर्स्ट भाग अनुपात सेकंड भाग बराबर कितना, ए स्क्वायर ब्रैकेट में कहा गया, ये लिखा हुआ है, ये पहला भाग था, अनुपात दूसरा भाग ए स्क्वायर चार पाई माइनस तीन रूट तीन बटे तीन, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कटेगा, तीन से तीन कटेगा, आंसर आ जाएगा eight pi plus three root three upon four pi minus three root three. ये आ गया हमारा आंसर। तो इस तरीके से हम इसे लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। तो चल देते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर, प्रश्न नंबर तेरह। यदि वक्र x बराबर वाई स्क्वायर एवं रेखा x बराबर चार घिरा क्षेत्र रेखा x बराबर ए द्वारा दो बराबर भागों में विभाजित होता है, तो ए का मान बताओ। कह रहा है कि ये परवलय है, ये हमारी एक रेखा दे रखी है, वाई के समांतर रेखा होती है जो, और ये एक अन्य रेखा है, ये दो बराबर भागों में बांट देता है। तो हमें ए का मान बताना है। पहले चित्र बनाते हैं तब आपको क्लियर कराते हैं क्या कह रहा है। ये हमारा है एक्स अक्ष, ये हो गया हमारा वाई अक्ष। क्लियर। और अब बनाते हैं पहले परवलय x बराबर वाई स्क्वायर, इसको हम वाई स्क्वायर बराबर x भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? तो धन एक्स अक्ष की तरफ इसका मुंह खुलेगा, कुछ इस तरीके से। ये हमारा परवलय बन गया। X बराबर चार की कोटि है, तो मान लीजिए एक दो तीन चार, ये, और एक अन्य है x बराबर a। अब पता नहीं कहाँ से जा रही है, ठीक है। चलिए अब प्रश्न में कह रहा है ये जो क्षेत्र है ना, ये दो बराबर क्षेत्र है। कौन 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 से? ये वाला क्षेत्र एक तो क्षेत्र ये बन गया और दूसरा क्षेत्र उसको भी हाईलाइट कर देते हैं, ये क्षेत्र, ये आपस में कैसे है, बराबर है। ठीक है, अब देखिए, अब कह रहा है कि जो दोनों क्षेत्र है ना ये आपस में बराबर है, समान है। इसका क्षेत्रफल और इसका क्षेत्रफल आपस में कैसे है, समान है। तो नाम डालते हैं A B C D E F और जी और सॉरी वहाँ तो लिखा हुआ है, ये क्षेत्र है। दोनों के क्षेत्रफल कैसे हैं, आपस में समान है। चलिए पहले हम लोग क्षेत्र निकालते हैं और स्ट्रिप डाल सकते हैं, क्षेत्रफल निकालेंगे, स्ट्रिप डाल सकते हैं, एक्स अक्ष पर स्ट्रिप डाल सकते हैं, ठीक है, कहाँ से डाल सकते हैं, वाई से डाल सकते हैं। और लिखेंगे क्षेत्र ए बी एफ ए का क्षेत्रफल बराबर दो गुणे क्षेत्र ए जी एफ ए का क्षेत्रफल, यानी इस भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे। टू, लिमिट क्या रहेगी हमारी, लिमिट रहेगी जीरो से ए, और ये हमारे पास है चार कॉमा जीरो, ये है ए कॉमा जीरो और ये है जीरो कॉमा जीरो। तो लिमिट रहेगी जीरो से ए तक, किसका, x के सापेक्ष समाकलन करेंगे, किसका करेंगे, y का करेंगे। और y का मान है कितना, y बराबर है x की पावर एक बटे दो यानी रूट एक्स। तो टू जीरो टू ए x की पावर एक बटे दो इंटू डी एक्स टू, समाकलन हटा दीजिए, समाकलन कर देते हैं, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, x की पावर तीन बटे दो बटे तीन बटे दो, जीरो टू ए, तो दो गुणे दो बटे तीन, ए की पावर तीन बटे दो माइनस जीरो की पावर तीन बटे दो, अपर माइनस लोअर, तो बन जाएगा चार बटे तीन और ये बन जाएगा ए की पावर तीन बटे दो, ऐसे लिखा रहने दीजिए, बाद में देख लेंगे। मात्रक स्क्वायर, मात्रक स्क्वायर। अब दूसरा क्षेत्र उठाते हैं, क्षेत्र एफ बी सी ई का क्षेत्रफल, क्षेत्र एफ बी सी ई बराबर एफ बी सी ई का क्षेत्रफल बराबर दो गुणे क्षेत्र F G D E, F G D E, F G D E का क्षेत्रफल, दो समाकलन, लिमिट क्या रहेगी, ए टू फोर, ठीक है, ए से फोर तक स्ट्रिप डाल सकते हैं सेम एक्स अक्ष की पर, और वाई, तो वाई डी एक्स क्या, y d x two A to four और वाई का मान है एक्स की पावर एक बटे दो इंटू डी एक्स टू और एक्स की पावर तीन बटे दो बटे तीन बटे दो ए टू फोर, दो गुणे दो बटे तीन अपर माइनस लोअर, चार की पावर तीन बटे दो माइनस ए की पावर तीन बटे दो।
तो चार बटे तीन बराबर ये लिखा हुआ है चार का वर्गमूल दो, दो की पावर तीन का मान आठ माइनस ए की पावर तीन बटे दो मात्रक स्क्वायर। अब देखिए दोनों क्षेत्रों का क्षेत्रफल बराबर है, प्रश्न में ऐसा कह रहा है, तो ये हो जाएगा चार बटे तीन लिखेंगे चूंकि दोनों क्षेत्रों के क्षेत्रफल समान हैं, चार बटे तीन आठ माइनस ए की पावर तीन बटे दो बराबर चार, एक तो ये लिख लिया चार ब्रैकेट में क्या है ऊपर ए की पावर तीन बटे दो, तीन से तीन कट गया, चार से चार कट गया, तो आठ बराबर ए की पावर तीन बटे दो, ए की पावर तीन बटे दो और ये माइनस का उधर जाएगा ए की पावर तीन बटे दो, तो आठ बराबर ये दोनों जोड़ेंगे तो टू ए की पावर तीन बटे दो, दो ये दो बटे में जाएगा चार, तो ए बराबर चार की पावर दो बटे तीन। तो ये हमारा आ गया उत्तर। क्लियर है? तो इस तरीके से इसे हम लगा सकते हैं। ए का मान हमसे पूछ रहा था वो हमारा आ गया है। उम्मीद करते हैं कि आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा सफाई कर देते हैं, फिर चलते हैं अगले प्रश्न पर। हम्म, क्वेश्चन नंबर चौदह। देखिए उम्मीद ये हम कर रहे हैं कि अभी तक जो भी आपको समझाया गया है वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी बढ़िया से। ठीक है, चलते हैं प्रश्न नंबर चौदह, उसको भी ध्यान से देखिए कैसे करेंगे उसको सीख लेते हैं। प्रश्न नंबर चौदह क्या कह रहा है, बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि यहाँ से चालू होता है नया कॉन्सेप्ट। अभी तक हम लोग जितनी भी क्षेत्रफल निकाल रहे थे, जितनी भी परछाई पड़ रही थी, वो केवल एक आकृति की परछाई पड़ रही थी, लेकिन अब हमको एक से अधिक आकृतियों की परछाई कभी कभार दिखने को मिलेगी और हो सकता है तीन तीन परछाइयाँ पड़े। तो आपको बहुत ध्यान से समझना है कि कैसे लगाना है, घटाना है, जोड़ना है, क्षेत्रफल कैसे निकालना है। बहुत सारी चीज़ें समझनी होती हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, प्रथम चतुर्थांश में रहना है, वृत्त है x square plus y square बराबर चार, ठीक है, और रेखा है x बराबर रूट तीन वाई एवं एक्स अक्ष। ये तीन कंडीशन हमको दे रखी है। तो आकृति बनाए बगैर हम कोई बात नहीं करेंगे। पहले तो अक्ष बना लेते हैं अपने। ये हमारा एक्स अक्ष, ये वाई, वाई डैश, ये हमारा वृत्त है, वृत्त बनाते हैं। ये हमारा वृत्त है और ये हमारी एक रेखा हो गई जिसको हमने यहाँ पर एडजस्ट कर दिया। क्लियर। इस रेखा का अगर हम समीकरण कहें तो इस रेखा का समीकरण है, यहाँ से देखिए y का मान निकाल रहे हैं क्योंकि x अक्ष ने कह दिया है तो हम y का मान निकालना चाहते हैं। Y का मान हो जाएगा x बटे रूट तीन और ये हो जाएगा x square plus y square बराबर दो का स्क्वायर। तो वृत्त की त्रिज्या आ गई दो, तो ये हो गया दो कामा जीरो, ये हो गया माइनस दो कामा जीरो, और ये रेखा हो गई y बराबर x बटे रूट तीन। अब यहाँ पर एक चीज़ ये देखने वाली है कि जब हम और क्षेत्रफल कौन सा निकालना है, देखिए इस भाग का क्षेत्रफल निकालना है हमको।
इस भाग का क्षेत्रफल निकालना है। लेकिन समस्या क्या है? समस्या ये है कि यहाँ से यहाँ तक की जो परछाई है इतनी, ये तो रेखा द्वारा गिर रहा है, उसके बाद की जो परछाई है वो वृत्त द्वारा गिर रही है। अब यही है समस्या। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना है, जहाँ से आकृति चेंज होती है वहाँ से एक हम ड्रॉप डाल देते हैं और ये देखना होता है वो ड्रॉप एक्स अक्ष को कहाँ पर काट रहा है। फिर इसका समाकलन कर देते हैं, क्योंकि स्ट्रिप हम एक्स अक्ष पर यहाँ से डाल सकते हैं, यहाँ से स्ट्रिप डाल सकते हैं, तो हम इसका समाकलन कर देंगे। यानी दो भागों का क्षेत्रफल निकालना, तो इसका नाम पड़ेगा ए बी सी और ये डी, जहाँ से हमने ड्रॉप डाला है। तो अब क्या करेंगे, अब ये जो वृत्त और रेखा एक दूसरे को काट रही हैं, जो बिंदु सी है, इसका निर्देशांक मालूम होना चाहिए, तभी हम पता कर पाएंगे ये ड्रॉप गिर कहाँ रहा है, जिसके लिए हमें इन दोनों को हल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले x बराबर रूट तीन, x बराबर root three y, x square plus y square बराबर चार में रखने पर यहाँ रख देंगे तो तीन y square plus y square बराबर चार, चार वाई स्क्वायर बराबर एक, सॉरी चार, चार से चार कट गया एक, तो वाई आ गया प्लस माइनस का एक, ठीक है। और जब y का मान प्लस माइनस एक तो x का मान प्लस माइनस का रूट तीन। तो ये निर्देशांक क्या बनेगा, ये तो प्रथम चतुर्थांश में ना, तो प्लस वाला लीजिए, प्लस का रूट तीन और प्लस का एक, रूट तीन कॉमा एक। और d का निर्देशांक क्या बनेगा, रूट तीन कॉमा जीरो, ठीक है, ये बनेगा जीरो कॉमा जीरो। और अब लगाएंगे अपना प्रश्न। तो पहले हम निकालेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर क्षेत्र ए डी सी ए का क्षेत्रफल प्लस क्षेत्र D B C, D B C का क्षेत्रफल। तो अब क्या बनेगा, देखो ध्यान से। हम्म, क्षेत्र ए डी सी ए का क्षेत्रफल, तो ए डी सी ए दिख रहा ना, ये है ए डी सी ए, इसका क्षेत्रफल चाहिए। तो स्ट्रिप हम डाल रहे हैं रेखा से, लिमिट बनेगी zero to root three, zero to root three y d x plus इस क्षेत्र का क्षेत्रफल निकालना है तो रूट थ्री से टू तक जाएंगे। कहाँ से जाएंगे, रूट थ्री से टू तक। यहाँ पर भी वाई डी एक्स लिखेंगे, लेकिन ये जो वाई है ये वृत्त से लाएंगे और ये जो वाई है ये रेखा से लाएंगे, ठीक है। अब थोड़ा इधर से लिखते हैं साइड से, क्योंकि बड़ा बनने वाला है। Zero to root three y का मान है एक्स बटे रूट तीन into d x plus root तीन से दो, और y का मान है, हम्म, यहाँ से निकालेंगे वृत्त से, y का मान आ जाएगा हमारे पास अंडर रूट टू का square minus x square into d x. यहाँ तक बताएं कोई समस्या हो तो। चलिए आगे बढ़ेंगे और सीखेंगे। देखिए इसका समाकलन करना है तो एक बटे रूट तीन आगे, x का हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे दो, लिमिट लगा दीजिए जीरो टू रूट थ्री, थोड़ा अच्छा लिख देते हैं एक्स स्क्वायर बटे दो, इससे अच्छा हम नहीं लिख पाते, फिर वो आप अपने आप लिखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर फॉर्मूला क्या बनेगा, ब्रैकेट एक्स बटे दो अंडर रूट जो है वो प्लस ए स्क्वायर बटे दो साइन इनवर्स एक्स बटे ए रूट तीन से दो, एक बटे ये रूट तीन था, एक बटे ये दो बाहर आ जाएगा, दो रूट तीन रख देंगे अपर, रूट तीन का वर्ग तीन माइनस लोअर प्लस इस दो से ये स्क्वायर कटेगा, अपर रखेंगे टू अपॉन टू, ये, ये बनेगा इंटू जीरो प्लस टू और टू अपॉन टू वन हो जाएगा, जिसको हम पाई बाई टू बोलेंगे। ये बन गया अपर माइनस, अब लोअर रखेंगे रूट तीन बटे दो, चार माइनस तीन एक प्लस दो और रूट तीन बटे दो, जो साइन साठ का मान होता है यानी पाई बाई थ्री। ठीक है, अब देखिए तीन बटे दो रूट तीन प्लस, अब ये तो जीरो हो जाएगा, दो से दो कट जाएगा, पाई आ गया, माइनस का रूट तीन बटे दो माइनस का दो पाई बटे तीन। अब देखिए आगे क्या करेंगे, इनको हल करना है तो पूरा लासा आ जाएगा हमारा दो तिया छः, दो तिया छः रूट तीन, इससे कटेगा तीन बार तीन तिया नौ प्लस छः रूट तीन पाई माइनस दो तिया छः, तीन बचा तीन ऊपर, रूट तीन बचा रूट तीन यहाँ तो तीन माइनस तीन दूनी छः, दो रूट तीन तो दो दूनी चार रूट तीन पाई।
प्लस का नौ माइनस का नौ कट गया, छः रूट तीन पाई में से चार रूट तीन पाई चला गया तो क्या बनेगा दो रूट तीन पाई बटे छः रूट तीन, दो तिया छः, रूट तीन से रूट तीन कट गया, पाई बटे तीन मात्रक स्क्वायर। तो ये आ गया हमारा आंसर। तो इस तरीके से इसे हम लोग हल कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। चल देते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह पर। देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह में क्या कह रहा है, छेदक रेखा x बराबर ए बटे रूट दो और वृत्त है x square plus y square बराबर ए स्क्वायर। अब देखिए पहले हम बना लेते हैं चित्र अपना। ये बन गया एक्स अक्ष और ये बन गया वाई अक्ष, x x dash y y dash, ये हमारा वृत्त है जिसकी त्रिज्या कितनी है। अगर हम वृत्त को लिखें तो हो जाएगा x square plus y square बराबर ए का स्क्वायर यानी ए कॉमा जीरो। इसकी त्रिज्या क्या बन गई ए, तो ए कॉमा जीरो, यहाँ बन गया a minus a comma zero. और ये हमारा वाई के समांतर रेखा है, तो कहीं से ये रेखा जा रही है ऐसे, जो कितनी है एक्स बराबर ए बटे रूट दो। छेदक द्वारा एक्स बराबर ए बटे रूट दो, ठीक है। तो इस भाग का क्षेत्रफल चाहिए हमको, इस भाग का।
इस भाग का क्षेत्रफल चाहिए, छोटे भाग का क्षेत्रफल, क्योंकि दो भाग हैं लेकिन उसमें साफ साफ कह दिया छोटे भाग का क्षेत्रफल। तो लिमिट तो आप जानते हैं, ए बटे रूट दो कॉमा जीरो, ये बन गया A comma zero, A B C D. तो लिखेंगे क्षेत्र ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर क्षेत्र ए बी डी का क्षेत्रफल गुणे दो, तो दो गुणे कर दिया तो लिमिट। अब देखिए लिमिट उठाएंगे क्या, ए बटे रूट दो, ए बटे रूट दो से लेकर ए तक, ठीक है। और डी एक्स एक्स के सापेक्ष समाकलन करेंगे, किसका करेंगे, वृत्त से ही गिर रहा है, छाया वृत्त की ही पड़ रही है, तो वृत्त से करेंगे। क्लियर है। अब वृत्त यानी वाई डी एक्स, अब टू समाकलन ए बटे रूट दो ए और वाई की वैल्यू है, वाई की वैल्यू वृत्त से लाएंगे, वाई बराबर अंडर रूट ए का square minus x square, under root A square minus x square into d x. Two ऐसे ही सूत्र क्या होता है, एक्स अपॉन टू जो है वो प्लस ए बटे दो sine inverse x upon a, a square बटे दो होगा, ठीक है, ए स्क्वायर बटे दो sine inverse x upon a, और लिमिट है ए बटे रूट दो टू ए। अब ये लिमिट रख लीजिए, बस क्वेश्चन ख़त्म है। तो टू बाहर, बड़ा ब्रैकेट मझिला ब्रैकेट, अपर रख रहे हैं, अपर तो ए बटे दो यहाँ रखेंगे तो ये जीरो प्लस ए स्क्वायर बटे दो, और यहाँ पर रखेंगे तो एक बन जाएगा यानी पाई बाई टू। ये तो हो गया अपर से, माइनस लगाकर लोअर से, तो ए बटे दो रूट दो, एक्स की जगह पर ए बटे रूट दो रख दिया तो रूट दो, under root A square minus A square बटे दो, क्योंकि ए बटे रूट दो का वर्ग करेंगे तो ए स्क्वायर बटे दो हो जाएगा, प्लस ए स्क्वायर बटे दो और साइन इनवर्स ए से ए कट जाएगा एक बटे रूट दो, और साइन में एक बटे रूट दो मान होता है पाई बाई फोर का, तो सीधे रख देते हैं इंटू पाई बाई फोर। लो भैया ये रख दी हम लोगों ने लिमिट। फाइनल आंसर निकाल दीजिए, हमारा आंसर प्राप्त हो जाएगा। तो टू ये दो दूनी चार, तो जीरो हो जाएगा, तो ए स्क्वायर पाई बटे चार, ठीक, माइनस यहाँ पर क्या बन गया, यहाँ पर बन गया ये ए लिखा हुआ है, ये बन गया टू ए स्क्वायर में से ए स्क्वायर चला गया तो ए स्क्वायर बचेगा, ए स्क्वायर का वर्गमूल ए होगा बटे टू रूट टू इंटू बटे में भी क्या आ जाएगा रूट टू प्लस ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस हो जाएगा और हो जाएगा ए स्क्वायर पाई बटे आठ दो। ये देखिए ए स्क्वायर पाई बटे चार और ए स्क्वायर पाई बटे आठ, इनको हल करेंगे तो क्या बन जाएगा ए स्क्वायर पाई बटे आठ, ठीक है, इन दोनों को हल कर लिया, माइनस ए स्क्वायर बटे चार, तो नीचे से दो खींच लीजिए, दो ये और दो नीचे से और खींच लिया, तो ए स्क्वायर पाई बटे चार माइनस ए स्क्वायर बटे दो, ये ए है, दो से दो कट गया, तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर पाई बटे चार माइनस ए स्क्वायर बटे दो मात्रक स्क्वायर। तो इस तरीके से इसे हम लोग लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आगे के प्रश्नों के साथ। Thank you for watching.